आपके साथ मैं हूँ किरन यादों आज कि इस रिपोर्ट पे हम बात करने वाले हैं दरेसल अशोग गेलोत सचिन पाइलेट और सारा पाइलेट के बारे में सबसे पहले आपको बताती चलूं सचिन पाइलेट की पत्नी है सारा पाइलेट और सारा पाइलेट जिस तरीके से एक्टिव नजर आती है वो हम लगातार आपको बता रहे हैं सारा पाइलेट की तरफ से क्या कुछ बयान दिये जा रहे हैं वो भी हम आपको बता रहे हैं सचिन पाइलेट के अब अगर मैं बात दिखाए गए थे उसके बाद सचिन पाइलेट से डेपटी सीम का पद ले लिया गया क्योंकि साल 2020 में सचिन पाइलेट अपने तमाम विधायकों के साथ माने सर चले गए थे और जिस तरीके से उन्होंने बगावती सुर दिखाए उसके बाद कॉंग्रेस आला कमान उनसे ना दुगर लेकिन अब उन्हें बाजिगर भी कहा जा रहा है क्योंकि जिस तरीके से वो अपनी स्ट्रेटेजी को आगे रखते हैं जिस तरीके से वो राजदिती में जादू दिखाते हैं वो किसी से नहीं चुपा है अशोक गेलोत लगातार अब इसी कोशिश में है इसी उम उमीद में है कि अब सचिन पाइलेट को मुख्यमंत्री पद नहीं दिया जाना चाहिए यहां तक कि उन्हें ये भी उमीद है कि सचिन पाइलेट को कोई भी बड़ा पद नहीं दिया जाना चाहिए लेकिन आपको मैं बताती चलू सचिन पाइलेट राजस्थान के एक वरि सिनेता को सिर्फ और सिर्फ एक विधाय की देना कोई भी बड़ा पत नहीं देना अपने आप में उनका अपमान है तो अब ये देखना होगा कि जिस तरीके से सजिन पाइलिट लगातार कोशिशे कर रहे हैं कि उन्हीं को अगला मुख्यमंतरी पत दिया जाना चाहिए जिस सरीके से कॉंग्रिस आला कमान से मुलाकात कर रहे हैं और बीते दो दिन पहले तो उन्होंने अशोग गैलोत की तुलना कर दी गुलाम नभी आजाद के साथ वही गुलाम नभी आजाद जिन्होंने कॉंग्रिस का साथ छोड़ दिया था और कॉंग्रिस आला कमान पर गंभ प्रतिक्रियाई सामने आते हैं क्योंकि अशोग गयलोत लगातार बयान भाजिया करते हुई नजर आते हैं लेकिन इंडारेक्ली बिना नाम लिये ही अब हम बात करते हैं सारा पाइलिट तो सारा पाइलिट भी लगातार अशोग गयलोत के खिलाफ बयान भाजिया करते हुई नजर आती है लेकिन अब सारा पाइलिट के पती सचिन पाइलिट को कोई बड़ा पद नहीं दिया जा रहा है ऐसे में सारा पाइलिट की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रियाए सामने आएंगी वो भी देखना अपने आप में दल्चस्प होगा फलाल के लिए इस रिपोर्ट प